जब किसी वेक्ति को किसी घटना में अन्याय का अनुभव होता है तो वो घटना उसके अंतर को जब जोर देती समस्त जगत उसे अपना शत्रू प्रतीत होता है अन्याय लगने वाली घटना जितनी बड़ी होती है मनुष्य का हृदय भी उतना ही अधिक विरोध करता है उस घटना के उत्तर में वो न्याय मानता है और यह योग्य भी है वास्तव में समाज में किसी भी प्रकार का न्याय वेक्ति की आस्था और विश्वास का नाश है किन्तु यह न्याय क्या है न्याय का अर्थ क्या है अन्याय करने वाले को अपने कारेर पर पश्चा ताफ हो और अन्याय भुगतने वाले के मन में फिर से विश्वास जगे समाज के प्रति इतना ही अर्थ है ना न्याय का किन्तु जिसके वृदे में धर्म नहीं होता वो न्याय को छोड़कर बैर और प्रतिशोद को अपनाता हिंसा के बदले प्रति हिंसा की भावना लेकर चलता स्वयम भोगे हुई पीड़ा से कही अधिक पीड़ा देने का प्रेत्न करता और इस मार्क पर चलते अन्याय को भुगतने वाला स्वयम अन्याय करने लगता शीग रही वो अपराधी बन जाता है अर्थात न्याय और प्रतिशोद के बीच बहुत कम अंतर होता है और इसी अंतर का नाम है धर्द क्या ये सत्य नहीं स्वयम विचार कीजिए